दोस्तो आज के अपनी इस लाइस्टैल वीडियो में हम जिनकी लाइस्टैल के बार में बात करेंगे उनका नेम है अमरित पाल सिंग संदू और अमरित पाल सिंग संदू को तो आप सब जानते होंगे बहुत फेमस एक्टिविस्ट है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक निकिया तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजे और हमारे चालन को सब्चैप करना ना भूले तो चले फ केज हो चुकी है 30 एर प्रोफेशल से अमरित पाल सिंग संदू एक एक एक्टिविस्ट एन लीडर है वारिस पंजाब दे और्गनाइसेशन के लेफेंट से बात करेंगे अमरित पाल सिंग संदू की फिजिकल अपीरियंस के बारे में अमरित पाल सिंग संदू की हाइट अ 5.11 एचनलन का वेट है 75 किलोग्राम्स अमरित पाल सिंग संदू का आई एन हेर कलर ब्लैक है अमरित पाल सिंग संदू ने अपने स्कूल की पढ़ाय की है अमरित सर के सरकारी स्कूल से एड एजुकेशन कॉलिफिकेशन के हिसाब से अमरित पाल सिंग संदू 12th पास हैं इतने फेमस एक्टोवेस्ट और वारिस पंजाब्दे और्गनाइजेशन के लीडर होने के वज़े से अमरित पाल सिंग संदू के Instagram account के उपर 120,000 followers पूरे हो चुके हैं अब चलिए आपको मिलवाते हैं अमरित पाल सिंग संदू के फादर का नेम है तरसेम सिंग और इनकी मदर का नेम है बलविंदर कॉर अमरित पाल सिंग संदू के twin sisters and one brother है अमरित पाल सिंग संदू का religion है सिखिल समय नाशनालिटी से एक इंडियन है अमरित पाल सिंग संदू का zodiac sign है एक्वेरियस और इनकी होबी है ट्रैवलिंग अब बात करेंगे अमरित पाल सिंग संदू के करियर के बारे में अपनी 12th class पूरी करने के बाद ये 2012 में अमरित पाल सिंग संदू शिफ्ट हो गए दुबई दुबई में शिफ्ट होने के बाद अमरित पाल सिंग संदू ने ट्रांसपोर्ट बिसनस में काम किया लगभग दुबई में 10 साल तक काम करने के बाद ये 2022 में अमरित पाल सिंग संदू वापस लोटे इंडिया वारिस पंजाब्दे और्गनाइजेशन की हेड बनने के लिए September year 2022 में अम्रित पाल सिंग संदू बने थे वारिस पन्जाब दी organization के लीडर और अपने इस organization के अंडर अम्रित पाल सिंग संदू ने खालिस्तान movement चलाया था और खालिस्तान का बेसिक मीनिंग है कि अमरित पाल सिंग संदू चाहते हैं कि पंजाब को एक अलग कंट्री डिकलियर कर दिया जाए आकि पंजाब अपने आपको अलग नेशन के तरह रिप्रेसेंट कर सके और अपने इस मुवमेट के अंदर अमरित पाल सिंग संदू ने अपनी आईडिलोजी को अपने फॉल्वर्स के साथ लोगों को बताना चाहा जिसके वज़े से इंडियन गौवर्मेंट को लगा कि अमरित पाल सिंग संदू के आईडिलोजी के वज़े से इंडिया में पंजाबी जैन अधर एलेजन्स की बीच में डंगे देखने को मिल सकते हैं और इसकी वज़े से हमरित पाल सिंग संदू को इंडियन गौवर्मेंट ने फिजिटिव डिकलियर कर दिया और आज आप सभी जाते होंगे कि अमरित पाल सिंग संदू मोस्ट वांटिड फिजिटिव है इंडिया में तो होगा इसे दे कुछ पात हैं अमरित पाल सिंग संदू के करियर के बारे में अब चलिए बात करेंगे की 1st कार है Mercedes-Benz GLS और इसकार की How 90 रूपी अमरीत पाल्सिंग संदू की second कार है Ford Endeavour और इसकार की Isher 50 रूक है अ Marit Palsyंग संदू की third कार का orange A.C.Su.D Max और इसकार की कोस्ट है 20 रूपी अ Marit Palsyंग संदू की last dylar का आम है Witara Breeze और इसकार की कोस्ट है 12 क्रूपी at that बात करेंगे अमरित पाल सिंग संदू के इंकम है नेट वर्थ के बारे में अमरित पाल सिंग संदू मतली 1.5 लाक रुपीज के नहीं कर लेते हैं and year 2023 के साब से अमरित पाल सिंग संदू के नेट वर्थ हो चुकी है 5 करोड रुपीज तो होगा इसे थी फेमस एक्टिविस्ट एंवारिस पंजाब दे ओर्गनाईजेशन के लीड है अमरित पाल सिंग संदू की लाइस्टाल वीडियो if you like this video don't forget to do the like button and do subscribe to our channel you can also follow me on my instagram my instagram id is current underscore 34 and do comment down your favorite actor's name whose lifestyle video you want